Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best penny stock to buy right now, जो मुझे लगता है कि एक मल्टी बैगर बन सकता है और साथ ही साथ आने वाले क्वार्टर में आपको काफी अच्छे रिटर्न्स जनरेट करके दे सकता है। So before starting the video, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please make sure to hit the subscribe button and do like this video. Recently हमने यहाँ पे वीडियोस रखी है in relation to latest IPO updates and breakout stocks. आप उन वीडियो को जाकर भी जरूर देखिएगा। आप देख सकते हैं जो हमारी penny stock की सीरीज है, जहां पे हमने stocks डिस्कस किए थे Electrocasting Steel, GMR Airport, HCC, then Samvardhana Motherson Sumi, L&T Foods जैसे stocks जो ऑलरेडी काफी अच्छा 10 टू 20% का रनअप आपको दे चुके हैं। इस वीडियो में मैं एक नया स्टॉक लेके आया हूं जिसका नाम है Mishtann Foods. आप देख सकते हैं यह है कंपनी की वेबसाइट और ये particular company majorly agro based products में डील करती है। इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो है सॉल्ट, राइस, वीट, ये जो कुछ फंडामेंटल और जो बेसिक नीड्स और बेसिक प्रोडक्ट्स हैं वो ये पर्टिकुलर बनाती है। और L&T Foods दावत का शेयर जो हमने 110-15 के पास शेयर किया था वो भी सेम कैटेगरी में काम करता था, वो भी बासमती राइस की प्रोडक्शन करता था और उस स्टॉक के प्राइस में भी हमने एक एक्सपोनेंशियल राइज देखा। मैं आपको बता दूं Mishtann Foods के रिजल्ट आज के दिन बाहर आ चुके हैं और आप देख सकते हैं जो Mishtann Foods का quarter on quarter and year, year on year result है वो काफी अच्छा रहा है। मार्च 2023 के क्वार्टर से आप देखेंगे इस पर्टिकुलर स्टॉक में 169 करोड़ की सेल से 294 तक जंप हो चुका है। सिमिलरली 86% का जंप आपको देखने के मिलेगा on the year on year basis, right. Same कहानी आपको नेट प्रॉफिट में देखने के लिए मिल रही है। नेट प्रॉफिट 14 करोड़ से 68 करोड़ रुपीस हो चुका है in quarter on quarter basis और अगर आप इसे कंपेयर करेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस से तो यही प्रॉफिट आपको 11 करोड़ से 68.9 करोड़ रुपीस का होता हुआ दिखाई दिया है, जिसमें जंप होता है 525% का। साथ ही साथ जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर है वो भी आपको सिमिलर फैशन में ग्रो करता हुआ दिखाई दिया है, जिसके वजह से मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको आने वाले टाइम पे एक अच्छा रनअप दे सकता है और आपको ये पर्टिकुलर स्टॉक अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ एक बार डिस्कस जरूर करना चाहिए और इधर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचना चाहिए। डिस्क्लेमर, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं मैं आपके साथ अपना कंटेंट शेयर कर रहा हूं, अपनी एजुकेशन एंड रिसर्च शेयर कर रहा हूं, तो प्लीज आप मुझे ब्लाइंडली फॉलो ना करें और आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करके ही या अपनी रिसर्च करके ही stock market में पैसा लगाएं। चलिए अब बात करते हैं Mishtann Foods के फंडामेंटल्स की। तो आप देखेंगे आज के दिन ये पर्टिकुलर स्टॉक ऑलरेडी 18.92% का रनअप दे चुका है आफ्टर द रिजल्ट और अभी जो चल रहा है इसका प्राइस वो है 13.4 रुपीस का। कंपनी का जो मार्केट कैप है वो है 1345 crore rupees, which is fairly small. और आप देखेंगे जो करंट करंट स्टॉक पी है कंपनी की वो है 26.9, छोटा सा डेट है कंपनी के ऊपर। और फर्दर अगर मैं आपको इस पर्टिकुलर कंपनी के पीयर कंपैरिजन दिखाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पे L N T Foods 147.35, हमने ये डिस्कस किया था एक सौ पंद्रह रुपये पे, जिसका पी था 12 पॉइंट, अभी जो इसका पी चल रहा है 12.71, वो भी इसी स्पेस पे काम करता है। के आर बी एल वो भी सी, बासमती राइस के स्पेस में काम करता है, आप इसका प्राइस टू अर्निंग देख सकते हैं 11.90। Mishtann Foods हाउएवर थोड़ा प्राइसी वैल्यू, वैल्यूड है, बट काफ़ी छोटी कंपनी है, तो यहाँ पे एक आपको जल्दी ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है, राइट। तो आपको मैं दिखा देता हूं इनके क्वार्टरली रिजल्ट। ये है इनके क्वार्टर के रिजल्ट और आप देखेंगे जून 2023 में इस पर्टिकुलर कंपनी ने हाईएस्ट एवर सेल्स प्रोड्यूस किए हैं 294 करोड़ रुपीस के। जो ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी हाईएस्ट एवर प्रोड्यूस करता हुआ दिखाई दिया है 73 करोड़ रुपीस का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इसके हाईएस्ट है। साथ ही साथ आप देखेंगे जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो आज तक का हाईएस्ट है, अर्निंग पर शेयर आज तक का हाईएस्ट है, which means जो कंपनी है वो टॉप लाइन और बॉटम लाइन दोनों ही एक साथ ग्रो करते हुए दिखाई दे रही है, which is a very very positive sign. And जो बैलेंस शीट है कंपनी की, जो वैल्यूएशन है कंपनी की, वो आपको सुधरती हुई दिखाई देगी आने वाले टाइम में। साथ ही साथ एक सरप्राइजिंग सी चीज मैं आपको बता देता हूं, दस रुपए का स्टॉक है। However FIIs are not interested in penny stocks, they usually buy growth stocks और लार्ज कैप stocks, बट इस पर्टिकुलर कंपनी में आपको एफ आई एस का स्टेक इंक्रीज होता हुआ दिखाई देगा इन मार्च क्वार्टर। आप देख सकते हैं यहाँ पे एफ आई एस ने 1.13% का स्टेक लिया है। एंड अगर मैं एफ आई एस की इंफॉर्मेशन आपको बताऊं तो इसमें नोमुरा फंड्स का भी एक इन्वेस्टमेंट हुआ था रिसेंटली पास्ट मंथ्स में, और मुझे लगता है कि यहाँ पे बिग प्लेयर्स की एंट्री हो सकती है आफ्टर दिस स्टैगरिंग रिजल्ट। चलिए अब मैं आपको इस पर्टिकुलर कंपनी के चार्ट पे लेके चलता हूँ सीधा। ये है Mishtann Foods का चार्ट जो मैंने वीकली बेसिस पे लगाया है, और आप देखेंगे ये जो पर्टिकुलर चार्ट है ये एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न कंप्लीट करने वाला है। ये स्टॉक, अ, 2022 में, अ, आपको बता देता हूँ, यस जनवरी 2022 में ये पर्टिकुलर स्टॉक ने हाई मारा था 19.24 रुपीज़ का। उसके बाद इसमें फॉल देखा गया और अब पिछले कुछ हफ्तों से ये पर्टिकुलर स्टॉक एक साइडवेज चैनल में चला गया था, जहां पे ये दस रुपए से लेके आप यूं समझ लीजिए आठ रुपए के बीच में ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया था। रिसेंटली इस पर्टिकुलर स्टॉक में काफ़ी अच्छी वॉल्यूम्स आते हुए हमें दिखाई दी है और यहाँ पे जैसे ही इस पर्टिकुलर स्टॉक ने दस रुपए के बैरियर को सस्टेन करना स्टार्ट किया, ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको तेरह रुपए तक जाता हुआ दिखाई दिया। मैं आपको बता दूं करंटली ये स्टॉक अपने रेजिस्टेंस के पास खड़ा है। आपको मैं इसके टारगेट्स बता देता हूं। आप इसमें बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी यूज कर सकते हैं। अगर आपको आपके पास स्पेयर मनी है या आपको high risk high high reward stocks पसंद है तो आप इसमें वन थर्ड अमाउंट करंट मार्केट प्राइस पे लगा सकते हैं। उसके बाद आपको वेट करना है, अगर ये स्टॉक करेक्ट होके वापस आपको मिलता है बारह रुपये के लेवल पे, या फर्दर आपको ये प्रीवियस जो इसका सपोर्ट है ten point six four rupees या टेन पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ का, वहाँ पे आपको सेकेंड इन्वेस्टमेंट करना होगा। जो कंपनी का जो स्टॉप लॉस है, जो इस कंपनी का स्टॉप लॉस होना चाहिए वो होना चाहिए आपका बिलो इलेवन रुपीज़। ओके, अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए लेना है तो बिलो इलेवन रुपीज़ आपको इसे एग्जिट कर देना चाहिए। अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, छोटी कंपनी है उसके पर्सपेक्टिव से लेना चाहते हैं तो आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस बनता है दस रुपये के नीचे। दस रुपये के नीचे अगर ये डे क्लोजिंग देता है तो आपको इस स्टॉक में से एग्जिट कर जाना चाहिए और ये स्टॉक नेगेटिव हो जाएगा उस पर्टिकुलर लेवल से। नाउ ये रही इसकी वीकली चार्ट पे बात, राइट। अगर मैं आपको इसका लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव दिखाऊं, अगर मैं आपको इसको मंथली के बेसिस पे दिखाऊं तो मुझे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है Mishtann Foods का चार्ट। आप देख सकते हैं Mishtann Foods का chart again rounding bottom pattern तो कवर करेगा ही। हाउएवर यहाँ पे एमएसीडी पे एक क्रॉसओवर होता हुआ दिखाई दे रहा है इस महीने। इस महीने के कुछ लास्ट के दस पंद्रह दिन बचे हैं और अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक इस महीने तेरह रुपये के ऊपर सस्टेन करता है या इस महीने ये M A C D crossover sustain होता है तो मुझे लगता है जल्दी ये स्टॉक आपको जाता हुआ दिखाई दे सकता है सत्रह से उन्नीस रुपये तक के, राइट। और अगर ये स्टॉक उन्नीस रुपये के ऊपर निकल जाता है तो इसमें आपको एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा, जहां पे ये पर्टिकुलर स्टॉक 2019 से इसी पर्टिकुलर रेंज के बीच में आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया था, राइट। तो ये है Mishtann Foods का स्टॉक और मुझे ये पर्सनली काफ़ी अच्छा लग रहा है। सिमिलरली एक और स्टॉक है जहाँ पे काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, हाउएवर उसका नाम है गणेश हाउसिंग। ये एज अ बोनस स्टॉक आप रख सकते हैं। ये पर्टिकुलर स्टॉक में चार सौ रुपये के ऊपर ब्रेकआउट आया था और ये इस पर्टिकुलर स्टॉक में मैं वीडियो नहीं बनाया पा, नहीं बना पाया था एंड मैंने इसमें एंट्री ली थी चार सौ रुपये के ऊपर। आज के दिन इस पर्टिकुलर स्टॉक में थर्टीन परसेंट की रैली आई है and again it is because of the result only कि आपको इसमें एक मैसिव स्पाइक देखा गया। आ, अगर आप यहाँ पे वॉल्यूम चेक करेंगे तो यहाँ पे लग रहा है कि किसी बड़े इंस्टीट्यूशंस ने यहाँ पे एंट्री बनाई है और इस पर्टिकुलर स्टॉक में भी आने वाले टाइम पे पाँच सौ या पाँच सौ पचास तक के टारगेट शॉर्ट टर्म ट्रेड्स में आपको आने के लिए दिख सकते हैं। तो I hope I was able to give you a good overview of Mishtann Foods. अगर आप कोई रिस्की ट्रेडर है, अगर आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करना चाहते हैं तो साथ ही साथ आप गणेश हाउसिंग के बारे में भी डिस्कस कर सकते हैं। काफ़ी एस्टेब्लिश्ड कंपनी है, गुजरात अहमदाबाद बेस्ड लोकेटेड कंपनी है, वहाँ पे ये हाउसिंग सेगमेंट में काम करती है। काफ़ी अच्छी तरीके से इनका ऑर्डर बुक ग्रो हो रहा है, तो ये पर्टिकुलर स्टॉक भी मुझे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देता हुआ दिखाई दे रहा है in coming months and years. So Mishtann Food का स्टॉक आप अपनी रडार पे रखिए। कल के दिन अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक थर्टीन पॉइंट सिक्स जीरो के ऊपर निकलता है, थर्टीन पॉइंट सिक्स जीरो के ऊपर सस्टेन करता है, तो एक एंट्री पॉसिबल हो सकती है आपकी Mishtann Foods के स्टॉक में भी। That's it from my side. I hope I was able to give you a good overview of this particular stock. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please make sure to share it with your friends and do like this video. That's it. Happy investing.